आज हम लोग करेंगे keyword chef का रिव्यू। हाय गाइस, मेरा नाम है KRIPESH Adwani. यहाँ पर हम लोग डिजिटल टूल्स के बारे में बात करते रहते हैं। आज हम लोग एक keyword research tool के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है keyword chef. Now YouTube पर keyword chef के रिव्यू वीडियोस आपको भरे पड़े हुए मिल जाएंगे। In fact I sometimes think कि एच रेफ्स ऊबर सजेस्ट से ज़्यादा keyword chef के रिव्यूज़ है एट प्रेजेंट यूट्यूब पर। शायद से जो इसके ओनर है इनके अच्छे कनेक्शंस हैं इन्फ्लुएंसर्स के साथ में, बट मेरे साथ उनका कोई कनेक्शन नहीं है। So I can be brutally honest with you guys, मुझे कैसा ये टूल लगा है, कि आपको यूज़ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्या ये वर्थ it है कि नहीं है, किन को यूज़ करना चाहिए, सब कुछ मैं बताऊंगा आज के इस वीडियो में। सो, ये रहा keyword chef, इसका होम पेज कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अगर मैं इसके फाउंडर के बारे में बात करूँ तो बेन एडलर उनके फाउंडर है। ये खुद एक काफ़ी पॉपुलर ब्लॉगर रह चुके हैं एंड इनका ये कहना है कि keyword research में इनको कोई अच्छा टूल नहीं मिल रहा था। सो फाइनली ही डिसाइडेड कि वो अपना ही यहाँ पर keyword research tool को लॉन्च करेंगे, that is keyword chef. अब अगर मैं इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो ये यहाँ पर की क्रेडिट्स बेसिस पे चलता है, यहाँ पे सब्सक्रिप्शन नहीं रहता है जैसे नॉर्मली हमें दूसरे keyword research tool में देखने को मिलता है। यहाँ पे सब्सक्रिप्शन नहीं है, यहाँ पर क्रेडिट्स है। अभी अगर आप लोग मैंने नीचे दिए गए लिंक से जाके साइन अप करोगे तो आपको थाउजेंड क्रेडिट्स फ्री में मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा क्रेडिट्स को यूज़ करने के लिए। डॉलर ट्वेंटी में आपको ट्वेल्व हंड्रेड क्रेडिट्स मिलते हैं, डॉलर हंड्रेड में आपको टेन थाउजेंड क्रेडिट्स मिलते हैं। थोड़े एक्सपेंसिव साइड पर है, बट अगर अगेन अगर आप लोग यहाँ पर इसको अच्छे से यूज़ करोगे, अगर आपको ये टूल अच्छे से यूज़ करना आ गया तो फिर आप लोग इस क्रेडिट्स का अच्छे से यहाँ पर यूटिलाइजेशन कर पाओगे। कैसे क्रेडिट्स कैलकुलेट होते हैं वो मैं अभी आपको आगे बताता हूँ। जैसे ही हम लोग यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे, इस तरह का यहाँ पर आपको इंटरफेस दिख जाएगा। मेरे पास यहाँ पे अराउंड टेन थाउजेंड क्रेडिट्स थे, जिसमें ऑलमोस्ट मैं यहाँ पे टू थाउजेंड का यूटिलाइजेशन ऑलरेडी कर चुका हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको लोकेशन की सेटिंग्स मिल जाएगी। लोकेशन आपको क्या रखना है, जैसे फिलहाल यहाँ पे ग्लोबल है, मैं यहाँ से इंडिया भी सिलेक्ट कर कर सकता हूँ, यू एस भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। जो भी यहाँ पर आपको कंट्री रखनी है वो रख लीजिएगा आप लोग। एंड then जो भी आपका टॉपिक है वो रहेगा। Then यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको, वाइल्ड कार्ड है, क्वेश्चंस है, बेस्ट है, कंपेयर है, how to है, मोस्ट है, ऑल्टरनेटिव्स है, आइडियाज़ है कि आपको क्या चाहिए। क्वेश्चंस चाहिए उस टॉपिक के अराउंड तो क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेंगे, how to चाहिए तो how to कर लेंगे। वाइल्ड कार्ड मीन्स कि उसके आगे पीछे या बीच का अगर आपको कोई कॉम्बिनेशन चाहिए तो फिर यहाँ पर वाइल्ड कार्ड का यूज़ होता है। For example best star for chefs, तो यहाँ पर यह वाइल्ड कार्ड हो गया है। फिर बेस्ट पिज्ज़ा इन स्टार, तो ये जो स्टार है यहाँ पे डिफरेंट कॉम्बिनेशन के आपको कीवर्ड्स यहाँ पर मिल जाएंगे। तो अभी यहाँ पर हम लोग कुछ रिसर्च करके देखते हैं। यहाँ पर मैं डाल देता हूँ ट्रैवल। Now travel एक काफ़ी ब्रॉड ब्रॉड नीश हो जाएगा, तो यहाँ पे सिर्फ मैं ट्रैवल डाल देता हूँ और ये मेरे बहुत सारे की क्रेडिट्स को कंज्यूम करने वाला है। यहाँ पर मैं how to डाल देता हूँ, तो how to और ट्रैवल से जितने कीवर्ड्स रिलेटेड है वो आ जाएंगे। यहाँ पर मैं सर्च टॉपिक कर लेता हूँ एंड then ये मुझे पहले बताएगा कि यहाँ पर मेरे कितने क्रेडिट्स कंज्यूम हो रहे हैं। So that is really good about this tool कि मुझे पहले यहाँ पे नोटिफाई किया जा रहा है कि कितने क्रेडिट्स आपके कंज्यूम हो जाएंगे। जैसे ये मुझे बोल रहा है कि अगर मैं इस कीवर्ड के साथ जाता हूँ ट्रैवल के साथ जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे दो हज़ार two thousand two hundred thirty six यहाँ पर मेरे क्रेडिट्स का यूज़ हो जाएगा। एंड ये कुछ कीवर्ड्स हैं जिनको मैं एक्सक्लूड कर सकता हूँ, जैसे मैं रिपेयर वाले नहीं चाहता, प्लान वाले नहीं चाहता, तो इन कीवर्ड्स को मैं एक्सक्लूड कर सकता हूँ एंड then यहाँ पर मेरे इतने क्रेडिट्स कंज्यूम हो जाएंगे। तो अब ये मुझ पर डिपेंड करता है कि मेरे को ये रन करना है कि नहीं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे कीवर्ड्स मुझे अच्छे मिल सकते हैं, जैसे how to check travel funds on South West, then how to budget for travel in Spain, how to travel while working remotely, how to run travel agency successfully. तो यहाँ पे काफ़ी सारे ट्रैवल के कीवर्ड्स आपको मिल सकते हैं, लेकिन अगेन ये क्रेडिट्स बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर लेंगे, तो ऐसा कोई ब्रॉड नीश एकदम से मत ले लेना, थोड़ा बहुत वहाँ पे तीन चार कीवर्ड्स डाल देना ताकि आपके क्रेडिट्स यहाँ पर कम कंज्यूम हो। लेकिन अगर आपका ट्रैवल रिलेटेड ब्लॉग है तो एक ट्रैवल का आपने ब्रॉड नीश यहाँ पे सर्च कर लिया, आपको यहाँ पर कम से कम दो हज़ार आइडियाज़ मिल जाएंगे। उसमें से शायद से अगर आपके पचास भी काम के निकल गए तो भी यहाँ पर आपके पैसे वसूल हो सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको एक वाइल्ड कार्ड करके बताता हूँ। For example best gift for, तो यहाँ पर जैसे मान लो मुझे गिफ्टिंग के ऊपर कुछ आर्टिकल्स वगैरह लिखने हैं, तो बेस्ट गिफ्ट फॉर ये जो स्टार है यहाँ पर ये मैंने डाल दिया है अपना वाइल्ड कार्ड। अब यहाँ पे एग्जैक्ट मैच में मेरे four thirty five credits consume हो रहे हैं और एग्जैक्ट प्लस सिमिलर में सेवन थर्टी फाइव हो रहे हैं। एग्जैक्ट प्लस सिमिलर में क्या हो रहा है, जैसे best gift for best gift for, अब एग्जैक्ट प्लस सिमिलर में गिफ्ट फॉर यहाँ पे सामने आ जाएगा, आगे पीछे हो जाएंगे यहाँ पे वर्ड्स। तो फिलहाल के लिए मैं एग्जैक्ट प्लस सिमिलर करके आपको दिखाता हूँ। गेट कीवर्ड्स हम लोग यहाँ पर करते हैं। सो ये यहाँ पर हमारे रिजल्ट्स आ चुके हैं, best gift for friend, best gift for dad, mom. यहाँ पर एवरेज उसकी वॉल्यूम आ चुकी है, हाई कितना है, लो कितना है। अब यहाँ पर आपको कंपटीशन देखने को नहीं मिलता है, यहाँ पर सिर्फ लॉन्ग टर्म कीवर्ड्स आपको दे देता है। यहाँ से हम लोग इसके फिल्टर्स भी डाल सकते हैं। फिल्टर्स में कितने की कौन कौन से आपको कीवर्ड्स यहाँ पर चाहिए वो हम लोग डाल सकते हैं। जैसे अगर मैं एनिवर्सरी डालता हूँ तो यहाँ पे जितना एनिवर्सरी रिलेटेड कीवर्ड्स है वो आ जाएंगे। इसी तरीके से जितने भी यहाँ पे कीवर्ड्स हैं उन कीवर्ड्स से इसको यहाँ पे सॉर्ट किया जा सकता है। वॉल्यूम है, कित, कितनी वॉल्यूम आपको चाहिए। यहाँ पर आपको एक तो long tail keywords मिल जाते हैं, दूसरा यहाँ पर आपको सर्प स्कोर भी देखने को मिलता है। सर्प स्कोर मीन्स कि अगर यहाँ पे टॉप टेन जो भी हमें रिजल्ट्स मिले हैं उसमें अगर कोई सोशल वेबसाइट है जैसे कि कोरा, पिंटरेस्ट या फिर यूट्यूब वगैरह, तो उसमें रैंकिंग के चांसेस यहाँ पर ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये कुछ वेबसाइट्स है, जितनी भी सोशल वेबसाइट्स हो गई, पिंटरेस्ट हो गए, वीक ब्लॉग्स हो गए जिसकी अथॉरिटी कम है, या फिर कुछ फोरम वेबसाइट्स हो गई जैसे कि रेडिट, तो उसमें वहाँ पर आप लोगों के रैंकिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो वो यहाँ पर हमें सर्प स्कोर बताता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जैसे ही मैं प्लस पे क्लिक करूँगा ये उसका सर्प स्कोर कैलकुलेट करेगा। जैसे इसका ज़ीरो है तो ये वाला कीवर्ड पे कोई भी ऐसी टॉप वेबसाइट्स नहीं है जो सोशल हो। अब अगर मुझे सभी कीवर्ड्स के सर्प स्कोर चाहिए तो मैं यहाँ पे गेट ऑल सर्प्स पे क्लिक कर दूंगा एंड ये सर्प स्कोर कैलकुलेट करके मुझे यहाँ पर दे देगा। तो ये यहाँ पर इसके सर्प स्कोर्स आ चुके हैं। फॉर एग्जांपल ये है best gift for someone moving to China, तो इसका फोर है, मीन्स यहाँ पर चार ऐसी वेबसाइट्स है जो फोरम वेबसाइट्स है, रेडिट है, यहाँ पर एक ये फोरम है, ये भी फोरम है, तो ये एक अच्छा कीवर्ड हो सकता है टारगेट करने के लिए।
Then best gifts for someone moving to N Y C, best gifts for boyfriend under five hundred rupees, ये भी एक अच्छा कीवर्ड हो सकता है। और ये सिमिलर कीवर्ड्स भी दे देता है मुझे कि इन सिमिलर कीवर्ड्स को यहाँ तो हम लोग इंक्लूड कर सकते हैं उसी आर्टिकल में, या एक सेपरेट आर्टिकल भी बना सकते हैं डिपेंडिंग कि वो हमें क्या कीवर्ड यहाँ पे सजेस्ट कर रहा है। What to buy someone who is immigrating, ठीक है, ये भी एक अच्छा कीवर्ड हो सकता है, लेकिन then again यहाँ पर अगर हम लोग लोकेशन स्पेसिफाई कर दें तो और अच्छा हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे कीवर्ड्स दे देता है, जैसे कुछ यहाँ पे कीवर्ड्स हैं थर्टी टेन टेन। अब ये यहाँ पे लॉन्ग टेल कीवर्ड्स देता है, तो इसकी वॉल्यूम भले ही आपको ज़ीरो दिख रही हो, लेकिन जब भी हम लोग किसी लॉन्ग टेल कीवर्ड को टारगेट करते हैं तो वो आर्टिकल सिर्फ उसी कीवर्ड पे रैंक नहीं होता है, उसके आसपास के जो और कीवर्ड्स भी रहते हैं उस पर भी वो रैंक वहाँ पर कर जाता है। तो भले ही यहाँ पर आपको ज़ीरो दिख रहे हो, लेकिन अगर आप किसी हाई कॉम्पिटिशन वाले नीश में हो तो फिर डेफिनेटली आप लोग यहाँ पर इसको ट्राई कर सकते हो। For cute gifts to make your best friend, ideas for birthday gift to best friend, ये एक अच्छा है। Best gifts for mom returning to work, then ये भी एक अच्छा कीवर्ड हो सकता है। वैसे यहाँ पर मैंने कुछ और कीवर्ड्स को भी रन किया था। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने ट्रैवल कीवर्ड को रन किया है, जिसमें मैंने लोकेशन यहाँ पे इंडिया की सेट करी थी एंड क्वेश्चंस कैटेगरी में इसको रन किया था, तो इसने मुझे ये पर्टिकुलर यहाँ पर रिजल्ट्स दिए हैं। Why do we travel, why do we need to travel. It's good for finding long tail keywords, ठीक है। वॉल्यूम वॉल्यूम वाले कीवर्ड्स तो हमें वैसे भी इजीली मिल जाते हैं, जो लॉन्ग टेल कीवर्ड्स होते हैं जिसकी वॉल्यूम कम होती है, लेकिन then again उस पर भी रैंकिंग के आपके चांसेस बढ़ जाते हैं, तो वो आपको यहाँ पर अच्छे मिल जाते हैं। Can travel sickness, tablets helps vertigo, तो कुछ ऐसे यहाँ पर आपको कीवर्ड्स मिल जाते हैं। How long before travel do I need vaccinations, this इसको रैंक करना मुश्किल रहेगा क्योंकि ये एक मेडिकल क्वेश्चन हो जाएगा, तो इस पर हम लोग नहीं जाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कीवर्ड्स मिल जाते हैं। And then you need to थोड़ा बहुत यहाँ पर टाइम स्पेंड करना पड़ेगा कि आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा आपके लिए काम कर रहा है। जैसे फिर मैंने यहाँ पे वेब होस्टिंग पे देखा, बेस्ट वेब होस्टिंग पे भी सर्च करके देखा, web hosting is one of my favourite topics. तो जैसे best web hosting for graphic designers, interesting, best web hosting blogs ठीक है, best web hosting Australia Whirlpool, best Linux Linux server, best web hosting for developer portfolio. तो यहाँ पर कुछ ये काफ़ी कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है एंड इस कीवर्ड पर एक अच्छे ढूंढना, अच्छे कीवर्ड्स ढूंढना जिसको रैंक किया जा सके, वो अपने आप में ही काफ़ी बड़ा टास्क है। तो यहाँ पर आपको कुछ ना कुछ आइडियाज़ वगैरह मिल जाएंगे, जैसे best hosting for developers, for big business, for designers, for Mac users तो it is irrelevant, for Shopify, Shopify तो खुद ही अपनी होस्टिंग देता है। Best server configuration for web hosting, ये एक अच्छा टॉपिक है, इस पर लिखा जा सकता है। तो ऐसे ही यहाँ पर आपको काफ़ी मिल जाते हैं। Best web hosting with free email, best web hosting with word with website builder, ये भी एक अच्छा है। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से टॉपिक्स देखने को मिल जाते हैं।
एंड then मैंने ट्रैवल बैग्स पे सर्च किया, जहाँ पे मैंने यूज़ किया कंपेयर का, तो ट्रैवल बैग्स बिड और buy, golf travel bags soft और हार्ड, स्टोरेज और ट्रैवल बैग्स। तो ये यहाँ पर कुछ कंपैरिजन टॉपिक्स है जिसके ऊपर आर्टिकल लिखे जा सकते हैं। Then best का जब मैंने यूज़ किया कैबिन बैग्स के ऊपर, तो ये अगेन मैंने इंडिया से ही किया है, जहाँ पर मेरी लोकेशन इंडिया की थी। Best soft cabin bags, it's a good keyword. Best cabin bags, best quality cabin bags, यहाँ पर आपको सिमिलर कीवर्ड्स भी देखने को मिल जाते हैं। So this is how this tool works. मैं रिकमेंड करूँगा एक बार आप लोग नीचे लिंक के थ्रू जाके साइन अप कर लो, थाउजेंड क्रेडिट्स मिल जाएंगे। एक बार खुद इसको यहाँ पे चेकआउट करके देख लो तो आपको ज़्यादा यहाँ पे क्लैरिटी मिल जाएगी। ये इसकी बेस्ट बात यह है कि ये क्रेडिट्स कितने कंज्यूम हो रहे हैं वो हमें पहले ही बता देता है। तो इससे पहले यहाँ पर मैं इसके प्रोस के बारे में बात करूँ, अगर अभी तक का आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। और एक डिस्क्लेमर भी देना चाहूँगा कि ये वीडियो को स्पॉन्सर नहीं किया गया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. Now coming on to pros, काफ़ी सिंपल है, काफ़ी ईजी टू यूज़ है। जैसे मैंने बताया सिर्फ आपको कीवर्ड डालना है, बेसिक सी सेटिंग्स सेलेक्ट करनी है एंड आपके पास यहाँ पर long tail keywords आ जाएंगे। Then यहाँ पर क्रेडिट बेस्ड सिस्टम है, सब्सक्रिप्शन नहीं है। जितना आप कंज्यूम करोगे सिर्फ उसी के लिए आपको पे करना है। अगर आपने महीने भर कुछ नहीं यूज़ किया तो आपके क्रेडिट्स वैसे के वैसे ही रहेंगे, आपको महीने भर का सब्सक्रिप्शन यहाँ पर नहीं देना है। थर्ड इसका जो प्रो मुझे लगा है वो ये है कि क्रेडिट्स कितने कंज्यूम हो रहे हैं पहले ही बता देता है, तो that is really good. अब अगर मैं इसके यहाँ पे कुछ कॉन्स के बारे में बात करूँ तो जो इसमें क्रेडिट्स हैं वो काफ़ी जल्दी कंज्यूम हो सकते हैं अगर आपने यहाँ पे किसी ब्रॉड नीश पे सर्च कर लिया तो। फॉर एग्जांपल हमने वीडियो में देखा कि अगर ट्रैवल पे मैं सर्च कर रहा हूँ तो अराउंड मेरे दो से ढाई हज़ार क्रेडिट्स ऐसे ही चले जाएंगे। तो ब्रॉड कीवर्ड्स पे तभी सर्च करो जब आपको पता है कि आपका उस ब्रॉड कीवर्ड में बहुत सारे आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे, या फिर वो ब्रॉड कीवर्ड आपके वेबसाइट से डायरेक्टली लिंक्ड है। फॉर एग्जांपल एक ट्रैवल की वेबसाइट है तो मैंने ट्रैवल डाल दिया, तो ट्रैवल पे जितने भी मुझे कीवर्ड्स मिलेंगे उसमें से अराउंड दस पचास आर्टिकल्स मेरे बन जाएंगे। सेकेंड कॉन जो मुझे लगा है वो ये है कि यहाँ पे डिफिकल्टी स्कोर ये हमें नहीं बताता है। अब ये सब स्कोर तो दे देता है, लेकिन जो डिफ़िकल्टी स्कोर रहता है वो भी इम्पोर्टेंट रहता है मेरी ओपिनियन में। अगर वो हमें ये दे देता तो ये टूल काफ़ी अच्छा हो जाता long tail keywords find out करने के लिए। Now coming on to the bottom line, अगर आप लोग यहाँ पे नीश वेबसाइट पे काम कर रहे हो और आप लोग स्ट्रगल कर रहे हो long tail keywords find out करने के लिए, तो शायद से ये एक अच्छा टूल हो सकता है आप लोगों के लिए। Plus if you are using this tool occasionally, अगर आप किसी क्लाइंट के लिए keyword research कर रहे हो ओकेजनली, हमेशा नहीं करते हो, तो फिर आप लोग इसकी तरफ देख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आप लोग सिर्फ उतना ही पे करोगे जितना यहाँ पर आप लोग यूज़ कर रहे हो। इंस्टेड कि आप लोग किसी मंथली सब्सक्रिप्शन पे जाओ, it's better कि अगर हम लोग ओकेजनली यूज़ कर रहे हैं तो ऐसे क्रेडिट सिस्टम ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर लेकिन आप लोग यहाँ पे मंथली कर रहे हो, मंथली आपके सर्चेज हो रही हैं, खूब सारी यहाँ पे सर्चेज हो रही है, खूब सारे आर्टिकल्स हैं या फिर खूब सारे ब्लॉग्स हैं या फिर क्लाइंट्स हैं जिसके लिए आप लोग ये सारी रिसर्च कर रहे हो, तो फिर शायद से ये वाला टूल आपके लिए उतना अच्छा नहीं रहेगा। Instead go for Ahrefs, Ubersuggest भी एक अच्छा रहेगा बजट में। WriterZen काफ़ी अच्छा है, मैं उसको काफ़ी यूज़ कर रहा हूँ।
And SEMrush भी अच्छा है। तो सब्सक्रिप्शन बेस में वो सारे अच्छे हैं, लेकिन ओकेजनली अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो तो इसकी तरफ देख सकते हो। एंड यहाँ पे थाउजेंड क्रेडिट्स तो आपको फ्री में मिल ही रहे हैं, तो जाके टेस्ट आउट तो इसको एक बार कर ही सकते हो। So that is it for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.